वैग्यानिक तो था आकेलोजिस इस दुनिया को और बेहतर ढंग से समझने के लिए लगातार नई नई चीजों की खोज में लगे रहते हैं ऐसी ही खोजों के दौरान कभी कभी ऐसी चीजों भी मिल जाती हैं जो हर किसी को हैरान कर जाती है तो चलिए आपको इस वीडियो में ऐसी ही दस हैरान करने वाली चीजों के बारे में बताते हैं जिनका हाल ही में पता चला है अक्टोबर 2020 में इरान के कुर्दिस्तान प्रांट में खोदाई का काम चल रहा था खुदाई के दौरान एक बेहत पुरानी कबर मिले जिसमें इनसान का कंकाल था ये कबर लगभग हजार साल पुरानी थी पुरानी कबर और उसमें इनसानी कंकाल का होना कोई नई बात नहीं थी लेकिन इसमें जो नई बात थी वो ये थी कि कंकाल एक मिट्टी के बने विशाल जार में था ऐसा पहली बार देखने को मिला था जब किसी को मिट्टी के बने जार में रखकर दफन किया गया था अखिर ऐसा क्यों किया गया इसी का जवाब ढूड़ने में वैक्यानिक लग गया उस जार में कंकाल के साथ तलवार छोरे समेथ कई ऐसी चीजें भी थी जिससे ये पता चला कि संभवता है जिसका कंकाल है वो अपने समय में सैनिक था जिसकी मृत्यों यूद्ध के दौरान हो गई होगी इससे सम्मान से अंतिम विदाई देने के लिए ही इस मिट्टी के जार काउपयों किया गया होगा आपको क्या लगता है कॉमेंट बॉक्स में जरूर बताएं आज के समय में जाली या नकली नोटों का कारोबार काफी बड़े स्तर पे फैला हुआ है लेकिन आपको ये जानकर हैरानी होगी कि जाली पैसों का खेल आज से नहीं बलकि हजारों साल पहले से खेला जा रहा है चांदी के सिक्कों के खोज 1220 से पहले की गई थी इसरेल के आसपास वाले शित्रों में उस समय चांदी बहुत कम मात्रा में मिलता था उस समय चांदी के सिक्कों का चलन था और चांदी बहुत कीमती माना जाता था ऐसे में वहाँ लोगों ने चांदी के नकली सिक्के बनाने शुरू कर दे इस बात का खुलासा हाली में हुआ है। दिरसल इस्रेल के अलग-अलग शेहरों में खुदाई के दौरान 1220 के आसपास के 35 चांदी के सिक्के मिले थे। इस कंकाल की जब जांच की गई तो पता चला कि इस कंकाल के शरीद में अभी भूजन का कुछ हिससा बचा हुआ था। शरीर पचा नहीं पाया, यही उसके पेट में जमे रह गए और यही उसके दर्दनाक मौत का कारण बना। कंकाल के अवशेश से लगभग एक किलो के आसपास टेड़ों के अवशेश प्राप्त हुए थे। वोल्ड वाइड लाइफ नाम की संस्था जौमनी में मौझूद बे ओफ गेल्टिंग में मचली पकड़ रहे थी। जब मचली पकड़ने के लिए उसने एक बार समद्र में जाल फेका और बाहर खीचा तो जाल में उसे कुछ अजीब हो गरीब चीज दिखाई थी। यूमन बोन विपन्स लिंड ही नौर्थ सी के नीचे समा गया था। इसरेल का जाफा यहां के सबसे प्राचीन शहरों में से एक है। इसी शहर में खुदाई के दौरान एक छोटा सा जार मिला। आम भाशा में कहें तो यह जार एक घड़े जैसा था। जिब उस जार के भीतर देखा गया तो उसमें एक छोटे से बच्चे का अवशेश था। चांच से पता चला कि यह अवशेश और तीस सो साल पुराने हो सकते हैं। इस जार के मिलने के बाद कई तरह के सावाल उठे क्योंकि इस रेल में किसी का भी अंतिम संसकार इस तरह से नहीं किया जाता है। लोगों के जहन में यह सवाल आने लगा कि आखिर क्यों इस बच्चे को इस तरह जार में रखा गया होगा। इसरेल आर्केलोजिकल डिपार्टमेंट के सदस से भी इस बात का जवाब नहीं वे पाए कि आखर किसी ने इस बच्चे को ऐसा क्यों रखा होगा अभे भी सवाल का जवाब ढूंडा ही जा रहा है बुलगेरिया के एक शहर से 20 वी शताबदी के शुरुआत में एक बेहत पुराना भारी भर कम शिलापट मिला था उस पर कई सारी बाते लिखे होई थी जब उन बातों को विशेशग्यों के टीम ने समझना शुरू किया तो उन्हें एक हैरान करने वाली जानकारी प्राप्त होई ये शिलापट लगभग दूसरी शताबदी के आसपास की थी उस पर जो जानकारी लिखे होई थी उससे पता चला कि उस समय शेत्र में राजगदी को लेकर विवाद हुआ था इस विवाद में शहर के लोगों ने एक ऐसे व्यक्ति का समर्थन किया था जो कि पर बैठने के लायक नहीं था इसी खुशी में इस शहर के लोगों ने जीतने वाले को एक भारी भर कमदान दिया था शिलापट पर लिखे गई बातों से पता चलता है कि उस समय के शासक सेप्टिमर सर्वस को साथ लग सोने के सिक्के दान में मिले थे हम खेतों में या कहीं खुदाई के दोरान सोने के सिक्के मिलने की बातें किसे कहानियों में ही सुनते आ हैं लेकिन ऐसा 2020 में इंगलेंड में एक परिवार के साथ सच में हुआ इंगलिन के साउथ हीस्टरन शहर में एक परिवार अपने घर पे ही खुदाई का काम कर रहा था इसी दोरान उन्हें मिट्टी के नीचे कुछ अजीब सा दबा हुआ दिखाए दिया जब खोद कर उसे बाहर निकाला गया तो सभी के होश उड़ गये एक साथ मिट्टी के नीचे 63 सोने के तथा एक चांदी के सिक्कों को रखा गया था इस सोने के सिक्के 15 सेंचरी के थे इन सभी सिक्कों पर उस समय के ततकालीन समराटों की तस्वीरे थी लोग की जहन में ये सवाल आने लगा कि आखर क्यों किसी ने इतने सोने के सिक्कों को मिटी के नीचे दबा कर रख दिया था खर इसका जवाब तो नहीं मिला लेकिन उस परिवार को खजाना जरूर मिल गया लेकिन उन पेंटिंग्स को आज तक दुनिया सुलजाने में लगे हुई है इसे क्रब में लेवनार्डो की बनाई साथ पेंटिंग्स पर गहरे अध्यां के दोरान पाया गया है कि उन पेंटिंग्स पे काफे अधिक संख्या में सुक्षमजीब यानि माइक्रोब्स मौचोद है इसके अलावा उन पेंटिंग्स पे मनुश्यों के डियने भी है अब ये कहां से आये हैं ये लियोनार्डो ने इसे अपने पेंटिंग्स में उप्योग क्या ये थोड़ा रहसे माई है कुछ वैग्यानिकों का मानना है कि क्योंकि ये पेंटिंग्स पुराने हो चुके हैं और इस दोरान ये कहलों के हाथों से गुज़रे हैं साती लगातार वायो मंडल के सीधे संपर्क में भी रह रहे हैं ऐसे में संभवे कि ये डियने और माईक्रोब्ज इन ही स्रूद से पेंटिंग्पे आये होंगे हाली में इजिप्ट में इजिप्ट अथा जर्मनी के विशेश अग्यों ने मिलकर एक प्राचीन स्थल को फिर से रिस्टोर किया है इस थल लगभग 2000 साल पुराना है इजिप्ट में इसे टेंपल ओफ एसना के नाम से जाना जाता है जब एक स्थल पे काम करना शुरू किया और जब इसकी गहराई से साफ सफाई शुरू की तो इसमें जो कुछ देखने को मिला वो बेहत हैरान करने वाला था यहां जो पेंटिंग्स की गई है वो हजारों साल पुरानी है लेकिन देखने से रगता है इसे कल ही पेंट किया गया है इसके अलाबा इसमें कई ऐसी रहसिमाई चीजे बनी हुई है तो धूस्तों ये थी आज के वीडियो इन खोजों में से आपको सबसे अच्छा या रहसिमाई खोज क्या लगा कॉमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और शेर करना न भोले और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करते हुए बेल आइकन ज़रूर दबा दें ताकि आप तक ऐसे ही रोचक वीडियोज आते रहें धन्यवाद झाल